Bigg Boss 14 के मेकर्स एक के बाद एक झटके दिए जा रहे हैं। इस वीकेंड के वार पर सलमान खान ने खुलासा किया है कि इस हफ्ते फिनाले होने वाला है। साथ ही सलमान ने ये बात भी क्लियर कर दी है कि फिनाले वीक का मतलब ये नहीं कि बिग बॉस सीजन 14 खत्म हो जाएगा। दरअसल इस हफ्ते के आखिरी में सिर्फ 4 सदस्य ही घर में बचेंगे, साथ ही घर में नए कंटेस्टेंट्स की भी एंट्री होगी। वहीं आज रात बिग बॉस घर वालों को एक बहुत ही मुश्किल और इमोशनल टास्क देने वाले हैं। इस टास्क में घर वालों को rubina को मिले इम्यूनिटी स्टोन को जीतने का मौका मिलेगा। घर वालों को इम्यूनिटी जीतने के लिए अपना एक ऐसा सच बताना है जिसे कोई भी नहीं जानता। एक एक करके सभी घर वाले अपने सच को दुनिया से रूबरू करवाएंगे। वहीं rubina dilaik इस दौरान अपना एक ऐसा सच बताने वाली हैं जिसे सुनकर हर कोई हैरान हो जाएगा। इस टास्क में rubina बताने वाली हैं कि वे और अभिनव एक दूसरे से अलग होने का फैसला करने वाले थे। दोनों ने ही एक दूसरे को नवंबर तक का टाइम दिया था। साथ ही rubina dilaik ने ये भी बताया है कि बिग बॉस करने की सबसे बड़ी वजह यही थी कि दोनों एक दूसरे को एक और मौका देना चाहते थे। rubina के साथ eijaz khan, nikki tamboli और jasmin bhasin भी अपने लाइफ के कुछ ऐसे ही सच सामने रखने वाले हैं। बात करें rubina और अभिनव के रिश्ते की तो अपना ये सच बताते हुए rubina काफ़ी इमोशनल नज़र आई, साथ ही अभिनव भी काफ़ी भावुक नज़र आ रहे थे। वहीं बात करें ऑडियंसेस की तो rubina और अभिनव की तलाक की बात सुनकर ऑडियंस बाहर काफ़ी शॉक में है। rubina के इस खुलासे पर सोशल मीडिया पे लोग कई तरीके से रिएक्ट कर रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि rubina सिंपैथी कार्ड खेल रही हैं और ये उनका एक सिर्फ नाटक है, तो वहीं कुछ लोग ये चाहते हैं कि rubina और अभिनव की शादी न टूटे और उनकी सुलह हो जाए। आइए हम आपको दिखाते हैं ऐसे ही कुछ ट्वीट्स। इसके साथ ही आपको बता दें कि rubina dilaik इस शो की पहली फाइनलिस्ट बन चुकी हैं। इस बात का खुलासा खुद सलमान खान ने किया है। तो वहीं बाकी घर वाले अब फिनाले में अपनी जगह पक्की करने के लिए जी जान से कोशिश करने में लगे हुए हैं। तो अब ये देखने का इंतज़ार रहेगा कि Bigg Boss 14 के टॉप 4 में कौन-कौन से कंटेस्टेंट rubina को ज्वाइन करते हैं। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप Bigg Boss 14 के टॉप 4 में किन कंटेस्टेंट्स को देखना चाहते हैं।